नमस्कार, प्रणाम, आदाब, वंदे मातरम, भारत माता की जय। प्यारे बच्चों, साथियों, मित्रों, सभी का स्वागत है आपके इस यूट्यूब परिवार में और इस यूट्यूब सेशन में। चलिए हम क्या पढ़ने वाले हैं, जो पढ़ने वाले हैं वो हमारा है figure of speech. Teaching exam को मद्देनजर रखते हुए ये टाइम, ये जो टाइम है आपका 10 से 11 डेली आपकी क्लास होती है। और आज यूट्यूब में बहुत लोचा हो चुका है, है ना। लाइव मैं कर रहा हूँ, दिखाई आपको अमरजीत सर दे रहे होंगे। तो फटाफट सारे बच्चे आ जाएं, अब मैं ही दिखूंगा आपको, मैथ वाले सर मैथ पढ़ा रहे हैं या इंग्लिश की क्लास होगी। तो फटाफट स्पीड में आ जाओ, फटाफट आ जाइए, दर्शन दीजिए, कमेंट कीजिए। नहीं हो ना, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ मैं हूँ कि नहीं। तो फटाफट आप लोग आ जाएं। रविकांत जी सर मैं ही दिख रहा हूँ ना, चलो ठीक है, हाँ मैं ही दिख रहा हूँ। लिटरेचर की तैयारी कैसे करें सर, सब बताऊंगा आज। आपके लिटरेचर का बैच भी आ रहा है 18 अप्रैल से, सब आपको मालूम चल जाएगा। Good evening, good evening, good evening. चलिए, तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं, कल ही मैंने आपसे वादा किया था कि हम figure of speech पढ़ेंगे। क्या होता है figure of speech, इसे हम पहले जानेंगे, समझेंगे, फिर इस पे क्वेश्चन कैसे आता है ये भी हम देखेंगे। और ये figure of speech हो सकता है आपका कम से कम इस यूट्यूब चैनल पे 2 या 3 दिन में समाप्त हो। मैं एक दिन में नहीं करूंगा, एक दिन में करूंगा तो आपके पल्ले नहीं पड़ेगा। तो 2 से 3 यानी 2 और 3 डेज को लेके figure of speech का थ्योरी, फिर इस पे हम क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लेंगे। इस बात का आप जरूर ध्यान रखिएगा। दूसरी बात, आप लिटरेचर वाला जो सवाल कर रहे हैं ना, उसके लिए बैच लॉन्च कर दिया गया है, है ना। कहाँ पे, कैसे, क्या, ये पढ़ाने के दौरान हम आपको बता देंगे। तो सारे बच्चे फटाफट आ जाएं। आओ यहाँ पे, ये क्या आ गया भाई, आज प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम नजर आ रही है। Figure of speech अगर बात करें, figure of speech आप किसे बोलेंगे? देखिए, figure of speech का दूसरा नाम जो है उसे हम क्या बोलते हैं, लिटरेरी डिवाइस। एल आई, अरे भैया तुम इधर आ जाओ, L I T E R A R Y, इसे लिटरेरी डिवाइस भी बोला जाता है और इसे पोएटिक डिवाइस भी बोला जाता है। इस बात का आप ध्यान रखेंगे, है ना। या तो आप इसे figure of speech बोलेंगे, या लिटरेरी डिवाइस बोलेंगे, या फिर पोएटिक डिवाइस बोलेंगे। इसका आविष्कार क्यों हुआ है, यानी ये हमें क्यों पढ़ना पड़ता है।
बंधु, ये आपके लैंग्वेज को, आपके भाषा को, आपके बोली को सुंदर बनाने का काम करता है, इसीलिए इसे पढ़ना बहुत ही जरूरी है, समझना जरूरी है और आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन आता है। वैसे ही पढ़ाया जाएगा जैसे फाउंडेशन बैच में आराम से पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है। बिल्कुल ना सोचेंगे यूट्यूब पे है तो मैं कुछ भी कर दूंगा, बिल्कुल कुछ भी नहीं करूंगा, ईमानदारी से पूरी शिद्दत से आपको यहां पढ़ाऊंगा। और एक बार सारे बच्चे कंफर्म कर दे सब चीज ठीक ठाक है, ओके है, कोई दिक्कत समस्या परेशानी नहीं है ना। चलिए अब आओ यहां पर क्या क्या बोला गया है, क्या क्या लिखा गया है, ध्यान से समझिए। Figure of speech, literary terms या लिटरेरी डिवाइसेस बोलेंगे आप। यहां पर आपका figure of speech लिखा हुआ है। डेफिनेशन क्या है कि it is a word और phrase that enhances the language and make it more effective, creative and expressive. क्या मतलब है इसका कि भाई साहब यह एक या तो वर्ड हो सकता है या फ्रेज होगा। और मैं आपसे अगर पूछूं कि वर्ड और फ्रेज में क्या डिफरेंस है तो आप जानते हैं, again good evening, good evening जी, कि हमारा कोई सा भी लैंग्वेज हो वो जो स्टार्ट होता है उसकी जो बिगिनिंग होती है वह एक लेटर से होती है, एक अक्षर से होती है। इंग्लिश लैंग्वेज में 26 लेटर्स होते हैं, आप जानते हैं ए टू जेड। अगर लेटर को कंबाइंड करोगे और उस कॉम्बिनेशन का अपना एक मीनिंग निकलेगा तो उसे आप वर्ड कहने का काम करते हैं। वर्ड का जो कॉम्बिनेशन होता है उसे हम फ्रेज, क्लॉज एंड सेंटेंस कहते हैं। बहुत ऐसे मासूम बच्चे हैं शब्दों के समूह को तुरंत वाक्य बोल देंगे, जबकि आपको ऐसा नहीं बोलना है। वर्ड्स का ग्रुप या तो फ्रेज होगा, क्लॉज होगा, then जाके सेंटेंस होता है। तो हमारा जो figure of speech है या तो वर्ड के फॉर्म में होगा या फ्रेज होगा, यानी वर्ड का कॉम्बिनेशन होगा, लेकिन उस कॉम्बिनेशन के साथ कोई वर्ब नहीं होगा। और जब शब्दों का समूह होता है उसके साथ कोई भी क्रिया यानी कि वर्ब नहीं होती है, तो ऐसे ग्रुप को हम फ्रेज कहने का काम करते हैं। चलिए, तो ये तो वर्ड है या फ्रेज है जो क्या करता है, इनहेंस करता है। इनहेंस वर्ड का मीनिंग क्या होता है, तो इनहेंस का मतलब होता है बढ़ाना, इंक्रीज करना। क्या करता है ये, इंक्रीज करता है the language, किसी भी भाषा को, भाषा की सुंदरता को बढ़ाएगा और बढ़ाने के बाद क्या करेगा, उसको बहुत ही इफेक्टिव बनाएगा, बहुत ही प्रभावशाली बनाएगा, क्रिएटिव बनाएगा और बहुत ही एक्सप्रेसिव बनाएगा। तो जब आप figure of speech जानते हैं, समझते हैं और आप बोलेंगे और आप भी figure of speech का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी बोली बहुत ही अच्छी होगी, आपकी बोली अट्रैक्टिव होगी, एक्सप्रेसिव होगी, इफेक्टिव होगी, आप बहुत क्रिएटिव होंगे, लोग आपको सुनना चाहेंगे, है ना। तो ये figure of speech जो है ये भाषा को सुंदर बनाने का एक साइंस है, आप इसे ये भी कह सकते हैं। चलिए, और आपके एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन यहां से आते ही आते हैं और हर एक इंफॉर्मेशन मिलेगा। सबसे पहला figure of speech हमने क्या लिखा है, सिमिली। आप डेली जो इस टाइम में सेट प्रैक्टिस करते हैं वहां पे एक क्वेश्चन आपको figure of speech, poetic device यानी लिटरेरी टर्म्स के साथ देखने को मिलता है और ये सब आपको ऑप्शंस में दिखाई देता है। मैं यहां पे आज आपको थ्योरी पढ़ाऊंगा और आप ध्यान से, इत्मीनान से, बहुत ही अटेंटिव होके सुनेंगे, देखेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। तो पहला टर्म है हमारा simile, S I M I L E, simile.
भाई साहब हिंदी मीनिंग क्या होगा ये आप गूगल से सर्च कर लोगे, मैं हिंदी मीनिंग नहीं बताऊंगा, यहां पे डायरेक्ट समझाऊंगा। सिमिली का काम क्या होता है, अगर figure of speech में सिमिली का इस्तेमाल किया गया है तो सिमिली का क्या फंक्शन है, क्या काम है। A simile is a direct comparison. सीधा समझिए कि सिमिली का काम होता है कंपैरिजन करना, यानी कंपैरिजन करेंगे, कंपेयर करेंगे। कंपैरिजन करने के लिए आपके पास कितने टर्म्स होने चाहिए, कितने कंटेंट होने चाहिए, तो मिनिमम टू होने चाहिए। दो के बीच में तुलना करोगे, राम श्याम से ज्यादा बढ़िया है, यानी यहां राम भी है और श्याम भी है, और दो के बीच में तुलना की जाती है। तो सिमिली का काम होता है क्या, कंपैरिजन करना। अब जब कंपैरिजन आप करेंगे तो भाई वो दोनों चीज लाइक और अनलाइक का क्या मतलब है, दोनों एक जैसा भी हो सकता है और दोनों एक जैसा नहीं भी हो सकता है। लाइक का मतलब यहां पे पसंद करना नहीं है, लाइक का मतलब है के जैसा, यानी लाइक यहां पर सिमिलैरिटी के सेंस में है। या तो वो चीज दोनों चीज सिमिलर होगी, यानी दो सिमिलर कंटेंट के बीच में आप तुलना करेंगे, या फिर अन का मीनिंग होता है नॉट, यानी नॉट लग गया तो ये क्या हो गया, डिसिमिलर, यानी वो दोनों चीजें अलग अलग होंगी। जैसे मान लो आप ऐसे बोल रहे कि ये ट्रक इस ट्रक से बढ़िया है, तो वहां पे दोनों आप ट्रक का ही इस्तेमाल कर रहे हैं, दोनों सिमिलर कंटेंट हैं। लेकिन आप बोले कि ये वाला ट्रक जो है ना उस बस से ज्यादा स्पीड से चल सकता है, तो अब ट्रक और बस दो डिफरेंट कंटेंट के बीच में आप कंपैरिजन कर रहे। तो वही बोला गया कि डायरेक्ट कंपैरिजन है, चाहे दो चीजें लाइक हो यानी कि सिमिलर हो या अनलाइक हो, डिसिमिलर हो, थिंग्स चीजों, and it uses words such as like और एज। और जब भी आप कंपैरिजन करेंगे वहां पर लाइक और एज से अगर कंपैरिजन दिखाया जाएगा तो वो टर्म आपका सिमिली कहलाएगा। यानी कंपैरिजन करने के लिए हमारे पास लाइक और एज इस दोनों का अगर हेल्प लिया जाता है तो उस कंपैरेटिव फॉर्म को, उस कंपैरिजन को दिखाने, उस कंपैरिजन के साइंस को हम सिमिली कहने का काम करेंगे। जैसे यहां पर लिखा हुआ है एज और लाइक, क्या लिखा हुआ है, एज फास्ट एज चीता, यानी कितना फास्ट है, चीता के इतना फास्ट है। एज कोल्ड एज आइस, कितना ठंडा है, बर्फ के जितना ठंडा है। एज टॉल एज जिराफ, कितना, जिराफ के जितना। एज स्वीट एज शुगर, कितना मीठा, शुगर जितना। और as deep as the ocean, कितना गहरा है, ओशियन इतना गहरा है। और एज कनिंग एज फॉक्स, कितना चतुर, कितना धूर्त है, जितना एक फॉक्स होता है, एक लोमड़ी होती है। क्लियर है मामला? तो जहां पर भी कंपैरिजन बताने के लिए एज और लाइक का इस्तेमाल करेंगे वह टर्म हमारा सिमिली कहलाएगा। यहां पर लाइक लाया हुआ है, लगाए। जंप्स लाइक अ फ्रॉग, ऐसे जंप करता है जैसे कि मान लो frog. Sings like अ कक्कू, यानी ऐसे मतलब इतनी मीठी आवाज है जैसे कक्कू की है। रन्स लाइक अ हॉर्स, ऐसे दौड़ता है मानो हॉर्स दौड़ रहा हो। और स्विम लाइक अ फिश, ऐसे तैरने का काम किया जा रहा है जैसे फिश तैरने का काम करती है। ये यहां पर मतलब हुआ। अब सेंटेंस में इस्तेमाल देखिए, इसलिए मैंने बोला बिल्कुल थ्योरी के जैसा पढ़ाया जाएगा। और आज अगर आप figure of speech को ध्यान से देख लेंगे तो दो से तीन क्लास में जो मैं इस टर्म को कंप्लीट करूंगा, कभी भी आपके लाइफ में figure of speech से कोई सा भी सवाल आए आप एग्जाम में इजीली करके आएंगे।
सेंटेंस क्या है? My love is like a red rose, मतलब मेरा जो प्यार है ना, और यहाँ पर लव के बारे में आप किसी इंसान को बताने की बात कर रहे हैं, माय लव is like है ना रेड, बिल्कुल लाल गुलाब के जैसा है। तो my love is like red rose, यानी अपने लव का कंपैरिजन आपने रेड रोज से किया है, और ये कंपैरिजन बताने के लिए हमारे पास वर्ड कौन सा है, लाइक। तो ये पूरा का पूरा टर्म क्या है, किस चीज को दिखा रहा, सिमिली को दिखाने की बात कर रहा है। Bob is as cunning as fox, Bob किसी इंसान का नाम है और वो उतना कनिंग है, उतना क्लेवर है जितना कि एक फॉक्स भी होता है। तो जब दो टर्म्स के बीच में आप कंपैरिजन दिखाएँगे और उस कंपैरिजन को बताने के लिए आपके पास टू वर्ड्स हैं, लाइक एंड एज, तो आँख बंद करके बोल सकते हो कि वो मेरा सिमिली है। जैसे मान लीजिए कोई अपने बारे में बोले, कोई लेडी या कोई गर्ल अपने बारे में बोले I am like Deepika Padukone, I am like Deepika Padukone, मैं दीपिका पादुकोण के जैसी हूँ, तो वहाँ पर वो टर्म जो है क्या कहलाएगा, सिमिली कहलाएगा। वन मिनट प्लीज, हेलो, चलिए तो ध्यान दीजिए क्या बोला गया, Bob is as cunning as fox. तो आप कोई भी कंपैरिजन करेंगे लाइक और एज का इस्तेमाल करोगे। जैसे आप बोले Virat is like Sachin Tendulkar, Virat Sachin Tendulkar के जैसे हैं, तो यहाँ पर आपने लाइक का इस्तेमाल किया तो वो क्या है, मेरा सिमिली के तौर पे काम करेगा। किसी का भी आप कंपैरिजन कर लो, you are like Ram, आप राम के जैसे हैं, तो आप यहाँ पे क्या है, सिमिली का इस्तेमाल आप कर रहे। तो कंपैरिजन दिखाएँगे, एज लाइक का इस्तेमाल होगा, वो टर्म, वो figure of speech, वो लिटरेरी डिवाइस, पोएटिक डिवाइस क्या कहलाएगा, सिमिली कहलाएगा। एनी डाउट एनीवन, या समझ लिए हैं पॉइंट को? बताइए मेरे को फटाफट टकाटक। एक एक पॉइंट को ध्यान से समझना है, चाहे दो दिन लगे तीन दिन लगे, अगर हाथ लगाया हूँ तो कंप्लीट करके ही मानूँगा। नमस्कार, नमस्ते। नो सर, नो डाउट, बिल्कुल डाउट नहीं रहना चाहिए। चलो आ जाओ। अब नेक्स्ट हमारा जो है मेटाफर। बहुत बच्चे इसे मेटाफोर पढ़ते हैं, आपको फोर नहीं बोलना है, मेटाफर, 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 मेटा फ, प फ वाला फ बोल के रुक जाने का है। आर का उच्चारण प्रोनाउंसिएशन आपको नहीं करना, मेटाफर, मेटाफर बार बार बोलेंगे जबान आपकी साफ हो जाएगी। Aditya Mishra, I know this, very good, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, अगर आप जानते हैं तो। मेटाफर क्या होता है? Metaphor is a is an implied comparison between things. अब यहाँ पर कंपैरिजन दिखाना जाएगा, लेकिन ये कंपैरिजन डायरेक्ट नहीं होता है। जैसे सिमिली में आपने डायरेक्ट कंपैरिजन किया सचिन का विराट के साथ कि Virat is like Sachin, direct comparison है यहाँ पर, नाम लेके डायरेक्ट आप बताने का काम कर रहे हैं, और वहाँ पे लाइक वर्ड भी आया है।
लेकिन मेटाफर जो है ये इंप्लाइड कंपैरिजन है। सिंपल आपको समझना है कि यहां मेटाफर में जो कंपैरिजन आप बताएंगे ये सिमिली से डिफरेंट कैसे है। सिमिली में जब हम कंपैरिजन बताते हैं तो एज और लाइक का इस्तेमाल किया जाता है। अभी आपने पढ़ा कि सिमिली में कंपैरिजन बताने के लिए एज और लाइक का इस्तेमाल होगा, लेकिन अगर हम मेटाफर की बात कर रहे और यहां पर लाइक और एज होना नहीं चाहिए, यानी लाइक और एज अगर है तो सिमिली है, लाइक और एज अगर है तो मेटाफर नहीं है। तो मेटाफर नहीं है तो कैसे मेटाफर होगा? तो आप अच्छे से जानते हैं, जैसे बचपन से आपने सेंटेंस भी पढ़ा है कि Kalidas was the Shakespeare of India, Kalidas was the Shakespeare of India. यहां पे कालिदास का कंपैरिजन किससे है? शेक्सपियर से है। तो यहां पर भी कंपैरिजन बताया जा रहा है, but in this sentence like या एज वर्ड नहीं है, तो ऐसे कंपैरिजन को आप क्या कहने का काम करेंगे? मेटाफर कहने का काम करेंगे। इस बात का ध्यान रखिए, है ना। Variety is the spice of. चलिए अब यहां पर देखो एग्जाम्पल क्या है, my mother has heart of gold. अब यहां पर तुलना किया जा रहा है कि मेरी जो माता है ना, उनका जो हार्ट है, उनका जो दिल है ना, वो बिल्कुल सोने का है। तो यहां पे माता जी के जो का जो दिल है, जो ममतामयी संसार उनके दिल में बसता है, उनका कंपैरिजन आप किससे कर रहे हैं? गोल्ड से कर रहे हैं, है ना, कि my mother has heart heart of gold, यानी सोने का दिल है उनका। तो यहां पर लाइक या एज नहीं आया, तो ये टर्म क्या कहलाएगा? ये टर्म हमारा कहलाएगा मेटाफर। इसलिए मैंने ढेर सारा एग्जाम्पल दिया है और आप सवाल भी कर सकते हैं अगर आपके समझ में नहीं आएगा तो। Naira has a stone heart, बोलते ना बड़ा ही दुष्ट आत्मा है, है ना, कठोर आत्मा जिसको आप बोलेंगे। तो Naira has a stone heart, यानी नायरा का जो दिल है ना बिल्कुल पत्थर के जैसा है। भाई आपने उसके हार्ट को पत्थर के से कंपैरिजन किया है, स्टोन से कंपैरिजन किया, और ये जो कंपैरिजन है यहां पर लाइक और एज नहीं है, तो ये मेटाफर कहलाएगा। नंबर थर्ड में जो आपका ऑप्शन है, he is a lion when he comes to the field, जब वो फील्ड में आता है शेर हो जाता है। अब यहां पे लायन थोड़े ना हो जाएगा, लायन एक एनिमल है, लेकिन आप उसका कंपैरिजन लायन से कर रहे हैं, है ना, और डायरेक्ट नहीं कर रहे, क्योंकि लायन कुछ और है, वो इंसान कुछ और है, दोनों का नेचर, दोनों का मतलब रहन सहन कुछ भी बोलो डिफरेंट है। तो ही is a lion, उसका कंपैरिजन किससे है? लायन से है। और यहां जो कंपैरिजन हो रहा है इसमें आपको लाइक या एज नहीं है। और यहीं पे अगर मैं लाइक या एज का इस्तेमाल करूं, he is like lion, वो बिल्कुल लायन के जैसा है, तो जैसे ही लाइक बोलेंगे वो सिमिली हो जाएगा, लेकिन लाइक या एज नहीं है और उसके बावजूद कंपैरिजन को बताना है तो वो हमारा मेटाफर होगा।
यहां पर she is such a fire cracker. <laughs> अब देखो कई बार ऐसा बोल दिया जाता है ना, she is such a fire cracker मतलब बिल्कुल पटाखा लग रही है, तो आप जो है इस मोहतरमा का कंपैरिजन पटाखे से कर रहे हैं कि बिल्कुल तुम पटाखा लग रही हो, she is such a fire cracker, तो ये भी आपका क्या है, मेटाफर है। दूसरी बात, आप बाहर भर भर के सुनते हैं ये सब सेंटेंस, टाइम is money, समय ही पैसा है, तो समय का कंपैरिजन किससे कर रहे हो, मनी से कर रहे हो, तो ये आपका क्या हो गया, मेटाफर हो गया। लाइक और एज नहीं है, मैं एक ही बार को बात बार बार बोल रहा हूं। स्ट्रगल इज लाइफ, संघर्ष ही जीवन है। भाई स्ट्रगल का कंपैरिजन किससे है, आपने लाइफ से किया है और वहां पर लाइक और एज नहीं है, तो सिमिली नहीं मेटाफर होगा। Ritesh Agarwal is the Elon Musk of India, Ritesh Agarwal जो हैं वो इंडिया के इलॉन मस्क हैं। तो भाई साहब रितेश अग्रवाल का नाम आप जानते होंगे, ओडिशा से बिलोंग करते हैं, और ओयो, ओ वाई ओ, ओयो जो होटल है, ब्रांड नेम है, ओयो के फाउंडर जो हैं वो रितेश अग्रवाल हैं, और रितेश अग्रवाल का कंपैरिजन इलॉन मस्क से किया गया है। तो भाई यहां पर भी कंपैरिजन बताया गया, लेकिन लाइक और एज नहीं। अगर लाइक और एज होगा तो वो मेरा सिमिली होगा, और कंपैरिजन बता रहे लाइक एज नहीं है तो वो मेरा मेटाफर होगा। चलिए यहां तक कोई doubt? Because you also know that this topic, but sir explain best, thank you very much. <clears throat> आपकी कही गई बात को मैंने समझ लिया, लेकिन आप लिखे जो हैं उसमें ग्रामेटिकल एरर है। खैर कोई बात नहीं, आपने कोशिश की है, बहुत अच्छा काम है, कोशिश करते रहो। चलिए बताइए, बताओ बंधु, यहां तक मामला सही है? I have given such an example, a example नहीं, an example, example E sound vowel letter का एन एग्जाम्पल, या और या नहीं बोलना, यस बोलो, वाई ई एच या, ये फॉर्मल है, सॉरी इनफॉर्मल है, वाई एस यस ये हमारा फॉर्मल है, फॉर्मेलिटी को पे करना है आपको। आओ यहाँ पे तो मेटाफर हम पढ़ लिए। अब आइए इसका दर्शन करवाता हूं पहले, ये क्या है समझ लो। आप लोग बहुत डिमांड कर रहे थे सर सर सर, आओ करवा दिया। देखिए ये क्या है बंधु, आप लोग जो मुझे बोले जा रहे थे ना कि सर कुछ तो कीजिए, कुछ तो कीजिए, कर दिया। अब थोड़ा सा आप लोग शांत हो जाएंगे, चीजों को समझने की कोशिश करेंगे, समझाना क्या चाहता हूं ध्यान दो। देखिए आपके एग्जाम का जो डेट है वो अनाउंस हो चुका है, सात जून से पंद्रह जून तक एग्जाम होना है। क्लियर है मामला? मैं इंग्लिश की बात करूंगा, इंग्लिश में आप जानते हैं ग्रामर से क्वेश्चन होता है, वोकैब होता है, synonymous, antonymous, one word idiom. Clear है मामला? उसके बाद आप बात करेंगे कॉम्प्रिहेंशन में, तो आपके कॉम्प्रिहेंशन पूछे जाते हैं, और फिर आप बात करेंगे लिटरेचर, और लिटरेचर आपके लिए एक चैलेंजिंग मोड होता है, आपका दिमाग खराब करता है, आप बोलते हैं सर पल्ले नहीं पड़ता, बिल्कुल पल्ले पड़ेगा, समझाऊंगा, डोंट वरी अबाउट that. आइए यहां पर ये जो आपको दिख रहा है यहां पर, ये क्या है देखो पहले, फास्ट रिवीजन कोर्स, शॉर्ट में अगर बोले तो F R C, fast revision course. BPSC TRE 3.0 2024, यानी जो जून में आपका एग्जाम होना है, चाहे मैं सिक्स टू एट की बात करूं, नाइन टू टेंथ की बात करूं, इलेवन ट्वेल्थ की बात करूं, ये जो बैच है ये इंग्लिश लिटरेचर का बैच है। यहां पे आपको ग्रामर का क्वेश्चन नहीं दिखाई देगा, यहां पे आपको वोकैब का क्वेश्चन नहीं दिखाई देगा और यहां पर आपको कॉम्प्रिहेंशन का क्वेश्चन नहीं दिखाई देगा। यहां सिर्फ और सिर्फ हम बात करेंगे लिटरेचर की। किसकी बात करेंगे? लिटरेचर। और वो जो हमारा लिटरेचर होगा, theory then practice, theory then practice, हर एक क्वेश्चन का। ऐसा नहीं कि एबीसीडी कर रहे हैं, अगर एबीसीडी करना होता यूट्यूब पे कर दिए होते, है ना। और यूट्यूब पे भी मैं एबीसीडी नहीं करता हूं, ये आपको अच्छे तरीके से मालूम है। तो पहले थ्योरी फिर एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन। अब कैसे पढ़ेंगे थ्योरी और क्या-क्या पढ़ेंगे? तो भाई साहब अगर लिटरेचर की बात की जाए तो आप इंडियन लिटरेचर की बात करेंगे, ब्रिटिश लिटरेचर की बात करेंगे और अमेरिकन लिटरेचर की बात वहां पे करेंगे। और इंडियन लिटरेचर में जो भी फेमस ऑथर्स हैं, राइटर्स हैं, जिनका एग्जाम में सवाल पूछा जाता है, वो क्वेश्चन आपको दिखाई देगा। अमेरिकन लिटरेचर की बात करेंगे और आपके एग्जाम में लिटरेचर से मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस जो होते हैं वह ब्रिटिश लिटरेचर से होते हैं, तो वहां पे ब्रिटिश लिटरेचर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, वो आपके लिए पढ़ाया वहां पे जाएगा क्वेश्चन, एंड फिर आपकी प्रैक्टिस होगी वहां पे थ्योरी के साथ साथ। आओ यहां पर फी जो आपका है वो आपका 299 है और ये फी बिल्कुल आपके लिए ज्यादा नहीं है, है ना, बिल्कुल सेवा दिया जा रहा है, आप ये समझिए। बैच स्टार्ट कब से हो रहा है? 18 अप्रैल से बैच आपका स्टार्ट हो रहा है। इसकी टाइमिंग जो होगी वो टाइम आपको बता दिया जाएगा। टाइम हमने अभी इसलिए मेंशन नहीं किया क्योंकि शेड्यूल अभी बहुत बिजी चल रहा है आपके एग्जाम को ही लेके, तो आपको टाइम बता दिया जाएगा। लेकिन अठारह, अठारह अप्रैल 2024 ये मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, इसलिए है कि 18 अप्रैल को मेरी कजन की शादी है, लेकिन मैं घर नहीं जा रहा हूं, है ना। घर से बहुत फोन आया है कि भाई आना है आना है। एक ही कजन है, खुद की बहन भी नहीं है, एक ही कजन है, चाचा जी की बेटी, और उनकी शादी है, है ना, और उसमें मैं नहीं जा रहा। क्यों? क्योंकि आप लोगों का एग्जाम है। मैं चाहूं तो एक दिन के लिए शादी में जा भी सकता हूं, उससे कोई नुकसान नहीं होगा, लेकिन आपके एग्जाम के लिए आपके पास अराउंड कितने दिन होंगे? 50 डेज होंगे, 50 दिन होंगे, और मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि मैं गैप करूं, आपका नुकसान हो, मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता। और मैंने शादी के दिन ही बैच अनाउंस किया है, 18 अप्रैल को वहां पे शादी होगी, यानी बहन किसी और की होगी और मैं आपकी क्लास यहां लूंगा। खैर मेरे लिए वो चीज बहुत ही इमोशनल है, लेकिन आपका एग्जाम है, बोलने में मन भर जा रहा है, लेकिन फिर भी तो आपकी ये क्लास उस डे से स्टार्ट हो जाएगी। और यहाँ पे हम लिटरेचर की बात करेंगे, ये आपको ध्यान में रखना है। और अगर मैं आपके लिए इतना काम कर रहा हूं तो आपको खुद के लिए मेरे से ज्यादा काम करना है, तब जाके सफलता को आप प्राप्त कर पाएंगे। क्लियर है मामला? चलिए आपके क्वेश्चंस ले लेता हूं। सर टाइमिंग मॉर्निंग या इवनिंग, ये बता दिया जाएगा पल्लवी, है ना, शेड्यूल। और आपका कोई भी टाइमिंग हो, आपको तो घर से ही पढ़ना है क्योंकि ऑनलाइन क्लास चलेगी ये वाली, है ना।
तो रात में हो, दिन में हो, सुबह में हो, दोपहर में हो, कभी भी हो, एग्जाम क्वालिफाई करना है तो करना है। इसके लिए पूरा एकदम मोटिवेटेड रहिए, डेडिकेटेड रहिए। नमस्ते मुकुल, चलिए जाइए सर, चलिए जाइए। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं जाऊंगा, जाना होता तो मैं आपसे बोलता <laughs> नहीं, चला गया होता, जाऊंगा नहीं, जरूरी है। राजेंद्र सर, हम तो BPSC TRE 4 ले चुके हैं, अब क्या करें? कोई दिक्कत नहीं, वहां पढ़ना, डोंट वरी, टेंशन नहीं लेने का, है ना। TRE 4 ले चुके, वहां भी लिटरेचर हम पढ़ाएंगे, लेकिन वो बैच जुलाई तक जाएगा, है ना, क्योंकि अगस्त, अगस्त में पेपर है, और ये वाला बैच आपका जो है ये मेरे को एक महीने में कंप्लीट करना है, ताकि आप बाद में इसे प्रैक्टिस भी करें और सवाल जवाब भी करें एग्जाम, क्योंकि TRE 3.0 के लिए ये बैच है, क्योंकि दोबारा शादी का मौका नहीं मिलेगा। करियर का भी वही सवाल है भाई, टाइम जब आता है तो करना पड़ता है। No that's sir, you are very serious. चलिए, थैंक यू वेरी मच, सभी का स्वागत है। सर आप रियल में हमारे लिए सोचते हैं? नहीं नहीं, देखो काम करता हूं, आपके सवाल का जवाब दे देता हूं। मजदूरी करूंगा तो कीमत तो मिलेगी, अगर काम करूंगा तो जो कीमत है वो तो मिलेगी, ये बात तो फैक्ट है। लेकिन उस काम को कितनी शिद्दत से करता हूं, कितनी मेहनत से करता हूं, ये मैटर करता है कि सिर्फ अपने लिए काम करता हूं या आपके लिए भी काम करता हूं, है ना। ये आप अच्छे से जानते हैं। क्लियर? जाहिर सी बात है कि मजदूरी करूंगा, काम करूंगा तो उसकी जो भी कीमत होगी वो मिला ही जाएगा। और अगर कीमत नहीं मिलेगी तो कोई भी इंसान काम नहीं करेगा, क्योंकि जब खाएगा नहीं तो फिर पढ़ाएगा कैसे, या कोई भी काम करेगा कैसे। क्लियर? तो काम का कीमत तो मिलता ही है, आपकी भी नौकरी लगेगी, आपको भी कीमत मिलेगी, है ना। लेकिन उस काम को पूरे शिद्दत से, पूरी ईमानदारी से करता हूं, ये मैं जानता हूं, मेरा भगवान जानता है। आइए यहां तो आप लोग इस बैच को परचेज कर लेंगे। दूसरी बात, ट्यूसडे से, मंगलवार से 40 क्वेश्चंस का सेट होगा, और उस 40 क्वेश्चंस में आपके वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन, लिटरेचर और ग्रामर से हर एक टाइप का जो आपके एग्जाम में देखने सुनने को मिलता है, चाहे प्रेपोजिशन हो, नैरेशन हो, वॉइस हो, कोई सा भी टॉपिक हो जो आपके एग्जाम में आता है, चाहे पोएटिक डिवाइस ही क्यों ना हो, ये हर एक टाइप का क्वेश्चन आपको वहां पे देखने सुनने को मिलेगा और डिस्कशन हम करेंगे बिल्कुल डिटेल्ड वे में। 40 क्वेश्चंस का ट्यूसडे से, और आई थिंक उसकी जो टाइमिंग है मॉर्निंग में 9 से 10 होगी। क्लियर? उसके बाद सैटरडे संडे, आज मैं क्लास नहीं ले पाया, कल मैं क्लास नहीं ले पाऊंगा, संडे वाला वो जो 80 क्वेश्चंस का है, एवरी सैटरडे संडे आपके एग्जाम तक, इंग्लिश आपका लैंग्वेज है, 80 मार्क्स के इंग्लिश पूछे जाएंगे, तो वहां पे 80 मार्क्स का सैटरडे और संडे को हम मुलाकात करेंगे, जहां पे ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन, वोकैब, लिटरेचर का सवाल जवाब मिलेगा। लेकिन ये वाला जो बैच है ये लिटरेचर के लिए डेडिकेटेड है और आप सारे बच्चे ले लेंगे, और आप सारे ही नहीं, आप अपने मित्र बंधुओं तक इसे पहुंचा देंगे, क्योंकि लिटरेचर जिसका बढ़िया होगा मेरिट तक जाएगा, क्योंकि बहुत बच्चे लिटरेचर में गलती करते हैं।
<laughs> सर आप दो सौ निन्यानवे के बदले तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे ले लीजिएगा, बस आप हमें लिटरेचर पढ़ा दीजिएगा। नहीं नहीं, ये बिल्कुल सेवा भाव से काम किया जाता है ताकि हमारी भी रोजी रोटी चले और आपका भी काम बने, है ना। इतना भी ज़्यादा मत सोचिए सर, यहाँ फैमिली मेम्बर्स नाराज़ हो जाए। कोई बात नहीं, कोई नाराज़ नहीं होगा। जब तुम सफल हो जाओगे ना तो सब तुम्हारे साथ आएंगे, सब तुम्हें सलाम करेंगे। सफल हो जाओ, है ना, इस बात का ध्यान रखिए। बैच दो सौ निन्यानवे कैसे परचेज होगा? आप जो है गूगल प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड कर लेंगे, platform by Navin Kumar Singh, platform by Navin Kumar Singh download कर लेंगे। वहां पे ये बैच आपका लग चुका है, ऑन है, जाके परचेज कर लोगे। क्लियर? मेरा रह गया था सर टी आर ई टू में, कोई बात नहीं आकांक्षा, आप बैच ले लेंगे और मैं पूरी ईमानदारी से अठारह अप्रैल से पढ़ाने वाला हूँ लिटरेचर। ये टाइम जो आपका है ये चलेगा, है ना। सैटरडे संडे फिर से बता देता हूँ, अस्सी क्वेश्चंस का चलेगा और आपका डेली चालीस क्वेश्चंस का वो जो नौ से दस में होना है वो चलेगा। और फिर ये अठारह अप्रैल से ये बात कुल मिला के अठारह अप्रैल से हम लोग दो तीन बार मुलाकात आपस में करेंगे यूट्यूब पे और ऐप के माध्यम से। चलिए फटाफट लौटते हैं, काम की बात करते हैं, यहाँ आ जाओ तो। और आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि आपके जो भी मित्र बंधु हों, है ना, कहीं और भी पढ़ रहे हो, कोई बात नहीं, लिटरेचर का ये बैच आप उन्हें शेयर कर देंगे, उन्हें लेना होगा तो ले लेंगे, है ना। चलिए सर, कल कल क्लास होगी, ये आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, मालूम चल जाएगा, है ना। चलिए आ जाओ, ऑल्सो आ जाइए। यहाँ पे क्या लिखा है आपने? हाइपरबोली। देखो सिमिली हमने पढ़ लिया। अच्छा इसको छोटा करना है ना भाई, तुम छोटे हो जाओ, इसको अब छोटा कर देते हैं। चलिए समझ गए आप, इसे आप जरूर शेयर कर देंगे। आ जाओ, यहां पे क्या लिखा हुआ है, नेक्स्ट पर्सोनिफिकेशन। पर्सोनिफिकेशन के बारे में कई बार आपको बता चुका हूं, कई एग्जांपल्स आपने देखे यहां पे क्वेश्चन के माध्यम से। पर्सोनिफिकेशन में एक वर्ड छिपा हुआ है पर्सन। क्या छिपा हुआ है बंधु? पर्सन। और पर्सन का मतलब क्या होता है? व्यक्ति। और व्यक्ति मतलब कोई इंसान होगा, कोई लिविंग बीइंग होगा, है ना। पर्सोनिफिकेशन हिंदी में क्या बोलते हैं? मानवीकरण। The practice of representing objects quality as human. अब देखो यहां पे हमने सिर्फ यहां पे ऑब्जेक्ट लिखा है, क्लियर है मामला? <coughs> ध्यान दीजिए, पर्सोनिफिकेशन के बारे में मैंने आपको क्या बोला है, कोई भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट हो उसको हम क्या करें, लिविंग ऑब्जेक्ट बना देते हैं, तो ये टर्म हमारा पर्सोनिफिकेशन कहलाता है। हम उस चीज को पर्सोनिफाई कर देते हैं, मानवीकृत कर देते हैं, मानवीकरण बोला जाता है शुद्ध हिंदी में इसको। अब आइए, सिर्फ हम नॉन लिविंग को ही लिविंग नहीं करेंगे बंधु, बात ऐसी है कि आप किसी ऑब्जेक्ट की बात करें, किसी एनिमल की बात करें या किसी बर्ड की बात करें, इस तीनों को जब आप ह्यूमन के जैसा रिप्रेजेंट करते हैं, ह्यूमन बीइंग यानी मानव के जैसा, किसी जानवर को, किसी एनिमल को, किसी बर्ड को आप इंसान बना के प्रस्तुत अगर करेंगे तो वो टर्म मेरा पर्सोनिफिकेशन कहलाएगा। आप बोलेंगे सर एनिमल और बर्ड जो है ये तो मेरा लिविंग है। ध्यान से देखिए, अगर हम ट्री प्लांट की बात करें, पेड़ पौधों की भी बात करें, तो वो बायोलॉजी के अकॉर्डिंग, जीव विज्ञान के अकॉर्डिंग सजीव माना जाता है, लेकिन इंग्लिश के अकॉर्डिंग सिर्फ इंसान को सजीव माना गया है। बाद बाकी जो भी चीजें आपको दिखाई देती है, चाहे जानवर की बात करो, बर्ड की बात करो, प्लांट की बात करो, वो हमारा नॉन लिविंग होता है। कान खोल के सुन लीजिए, इंग्लिश के अकॉर्डिंग सिर्फ इंसान ही लिविंग है, बाद बाकी जो भी है वह आपका नॉन लिविंग है। इसीलिए हमने बोला कि भाई किसी ऑब्जेक्ट, किसी चीज को, किसी एनिमल को या किसी वर्ड को जब आप, ये क्या हो गया, वन मिनट, हाँ, आप बर्ड को या एनिमल को, ऑब्जेक्ट को ह्यूमन बीइंग बना देंगे, वो टर्म मेरा पर्सोनिफिकेशन कहलाएगा, मानवीकरण कहलाएगा। क्लियर है मामला? क्या लिख रहे हैं आप शुक्ला जी? सर आप बिल्डिंग साइड में रहते, अच्छा कुछ ज्यादा ही हो रहा था ये वाला, ओके कोई बात नहीं। वन मार्क इंटीजिटी, बिल्कुल ग्यारह बारह नहीं, क्या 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 क्या। आइए कमेंट आप लोग नहीं करेंगे, आप लोग ध्यान सुनेंगे। जब आप कमेंट करते हो ना मेरा ध्यान जाता है उधर, तो मैं होता हूं डाइवर्ट। लास्ट में जो भी सवाल जवाब होगा पूछ लेंगे, आप लोग कमेंट में so sir don't worry I wish you you, कोई बात भाई साहब सिंपैथी वगैरह बाद में दिखाना है, पहले इसको समझो। जब मैं पढ़ाऊं, जब मैं बोलूं, बिल्कुल कमेंट ना किया करें। जब मैं कुछ पूछूंगा तब करना, लास्ट में करना। ये आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूं, ध्यान दीजिए, नहीं तो मैं भटक जाऊंगा तो पढ़ा नहीं पाऊंगा। अब यहां देखो मैं समझाता हूं, फिर एग्जाम्पल पढ़ाऊंगा। अब मैंने बोला किसी ऑब्जेक्ट को, मान लीजिए यहां चेयर है मेरे बगल में, और मैं जाऊं और चेयर से ठोकर खा जाऊं और चोट लग जाए, मैं बोलूं चेयर को you hurt मी, तुमने मुझे हर्ट किया, तुमने मुझे हर्ट किया। अब चेयर कोई ऑब्जेक्ट है, ये किसी को कैसे हर्ट करेगा, लेकिन मैं चेयर को बोल रहा हूं you hurt मी, तो मैंने ऑब्जेक्ट को एक इंसान की, क्योंकि हर्ट करना इंसान का काम है, है ना, हर्ट कौन करेगा, दर्द कौन देगा, इंसान से ज्यादा दर्द कोई नहीं देता किसी को, है ना। तो मैंने बोला चेयर को you hurt मी, तुमने मुझे दर्द दिया, तुमने मुझे चोट पहुंचाया, तो ये क्या है, पर्सोनिफिकेशन है। एनिमल, कई बार हम एनिमल को ना एक इंसान से जैसे ज्यादा प्यार करते हैं। जैसे मैं एक लाइव एग्जांपल आपको दूं, मेरी एक भाभी जी हैं, उनका एक डॉगी है, वो आज तक भैया को यानी वो अपने हस्बैंड को बेबी नहीं बोली, लेकिन अपने डॉगी को, डॉगी का नाम क्या है, सिमरन, है ना। मैं एक दिन उनके घर पे गया वो बोलती है सिमरन खाना अभी तक नहीं खाई। मुझे लगा है सिमरन खाना कौन है सिमरन, बाद में पता चला भाभी जी उसको गोद में लेके खा लो बेबी सिमरन। तो क्या है वो उसको ऐसे लाड प्यार देने का काम कर रही है जैसे वो मान लो इंसान का ही बच्चा है, पर्सोनिफिकेशन। या कई बार हम क्या बोलते हैं, टॉमी, टॉमी आपने नाम रख दिया, भाई टॉमी जैसे ही बोला जाएगा ऐसे लग रहा है किसी बच्चे का नाम है, किसी का नाम है, किसी इंसान के तौर पे। तो जानवर को भी हम अगर ह्यूमन की तरह ट्रीट करें तो वो भी पर्सोनिफिकेशन है। भाभी जी सिमरन को खाना खिला रही है, है ना। और बर्ड, तोता, मिट्ठू बोलो सीताराम, मिट्ठू, तोता का नाम क्या होता है, मिट्ठू। तो वो क्या है मेरा पर्सोनिफिकेशन। तो जब भी किसी ऑब्जेक्ट, एनिमल, बर्ड को ह्यूमन के जैसा रिप्रेजेंट अगर करेंगे या बतलाने का काम करेंगे, वह मेरा पर्सोनिफिकेशन कहलाएगा। ठीक है मामला। आइए यहां पे क्या बोला गया है, the sun kissed me while I was clicking a picture. अब सन इसको किस कर रहा है, सन अगर आपके सामने आ जाए आप जल के खत्म हो जाएंगे। और एग्जाम्पल क्या दे रहे हैं, सन, सूरज की रोशनी आई होगी, बोल रहे सन किस्ड मी, तो सन किस नहीं कर सकता ना, लेकिन किस करने का काम कोई इंसान करेगा, मम्मा अपने बच्चे को कर रही है या कपल लोग हैं तो, लेकिन सन किस, तो ये आपका क्या है, नॉन लिविंग को लिविंग बना रहे, पर्सोनिफिकेशन। दूसरा देखो एग्जाम्पल बड़ा कमाल का है, my clothes stood so erect. Erect का मतलब क्या हो जाता है, बिल्कुल टाइट हो जाना। My clothes stood erect as if someone had ordered them to stay in attention as soon as I had ironed them. जैसे ही मैंने अपने कपड़े पे आयरन किया वो बिल्कुल सीधा हो गया, जैसे किसी ने उसे आदेश दिया हो तुम बिल्कुल स्ट्रेट रहो। वही बोला गया, my clothes stood so erect as if मानो समवन हैड ऑर्डर्ड देम, किसी ने उसे आदेश दिया है टू स्टे इन अटेंशन, कि पूरे सावधानी में खड़े रहो, है ना। और ऐसा कब हुआ, as soon as I had ironed them. अब देखिए ये जो है क्लोथ्स, ये अटेंटिव कैसे होगा, अटेंटिव तो कोई इंसान होता है, लेकिन जैसे ही आपने आयरन किया वह बिल्कुल टाइट हो गया, एकदम स्ट्रेट है, जैसे किसी ने उसको अटेंशन बोला है कि सावधान रहें, विश्राम रहें। तो भैया नॉन लिविंग लिविंग पर्सोनिफिकेशन। तीसरा एग्जांपल देखिए क्या लिखा हुआ है, death lays his icy hands on kings. मौत आएगी और उठा के एक दिन ले जाएगी, ऐसा बोला जाता है ना कि death has no calendar but death comes to all. मृत्यु सबकी आनी है लेकिन कब आएगी ये किसी को मालूम नहीं है। बात बिल्कुल सही है, लेकिन अगर ऐसे बोला जाए कि मौत एक दिन आएगी तुम्हें उठा के ले जाएगी, तो मौत को किसने देखा है, और जिस दिन हम मौत को देखेंगे तो हम ही नहीं रहेंगे। क्लियर है मामला? तो आप डेथ को वैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं जैसे वो कोई चीज है, आएगा फिर साथ में ले जाएगा, नॉन लिविंग को लिविंग बना रहे, personification. Necessity is the mother of invention, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। क्लियर? तो नेसेसिटी कोई चीज थोड़ी ना है कि ये इन्वेंट खुद को करेगा। तो और मदर का एग्जाम्पल दिया गया है, और मदर मतलब क्या, जो पैदा करे। मां का क्या काम होता है, जो पैदा करे, जो पालनहार हो, जो सृष्टि के निर्माण में योगदान दे। इसलिए जो औरतें हैं, जो महिलाएं हैं, जो स्त्री हैं, उन्हें बोला जाता है जगत जननी, जो अपने जैसा जन्म कर पाए, जो अपने जैसा पैदा करने का काम करे। और पैदा करना आसान काम नहीं होता है।
है ना। जब हम आए होंगे हमारी माँ को या सभी के माँ को बहुत दुख दर्द तकलीफ हुआ होगा, है ना, और उस दुख दर्द तकलीफ से निकल के हम आए हैं, तो माँ से ज्यादा महान कोई नहीं, इसलिए बोला जाता है। और आप देखते भी हैं दुर्गा पूजा के टाइम में जो महिला बच्चियां होती हैं, कन्या बोल के उन्हें खाना खिलाया जाता है। तो महिलाओं का सम्मान नेक्स्ट लेवल पे होना ही चाहिए, होता ही है। जहां नहीं होता है उस समाज का विकास नहीं होगा। चलो मैं अलग ट्रैक पे जा रहा हूं, यहां रहता हूं। तो मदर का मतलब क्या होता है? मदर मतलब जो आपके आपको जन्म दे, जगत जननी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि वो निर्माण करना जानती है, निर्माता है सृष्टि की। तो necessity is the mother of invention, कि आविष्कार का जो जननी है ना, वो आवश्यकता है। कुल मिला के नेसेसिटी कोई चीज नहीं, और मदर बोल रहे हैं यानी लिविंग बीइंग, तो ये हमारा क्या हो जाना है? पर्सोनिफिकेशन। दुख नहीं होता है किसी माँ को, मैं दुख की बात नहीं कर रहा हूं, वो जो एक लेबर पेन होता है डिलीवरी के वक्त, वो दर्द ऐसा बोला जाता है कितने सारे हजार हड्डी टूटने के दर्द के बराबर होता है, मैं उस चीज की बात कर रहा हूं। माँ तो बहुत पावरफुल होती है, ऐसा बोला जाता है कि वो कॉकरोच से डर जाती थी क्योंकि वो लड़की थी, और वो सांप से लड़ जाती है क्योंकि वो माँ है। तो माँ से ज्यादा शक्तिशाली कोई है ही नहीं पृथ्वी पे, है ना। आइए यहाँ पे, a lie has no legs, झूठ के पांव नहीं होते। अब झूठ कोई चीज है जिसके पांव होंगे? A lie has no legs बोला <coughs> जा रहा है, तो ये हमारा पर्सोनिफिकेशन है। Anxiety sitting on her face, भाई तुम्हारे चेहरा पे दुख दिखाई दे रहा है, है ना, ऐसे बोला जाता नहीं बोला जाता है तुम्हारे चेहरा पे दुख दिखाई दे रहा है। भाई साहब दुख क्या है, दिखाई कैसे देगा? और चेहरा पे आके बैठ थोड़ी ना गया है, तो बैठने का काम, उठने का काम, चलने का काम, भागने का काम कोई इंसान करेगा। और आप बोल रहे हैं anxiety is sitting on her face, और ये सब हम डेली लाइफ में बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? डेफिनेटली बोलते हैं। तो यही हमारा पर्सोनिफिकेशन, इसलिए मैंने भर भर के एग्जाम्पल दिया ताकि आप समझें। Experience is the best teacher, अनुभव से बड़ा टीचर कोई नहीं होता है। ऐसा बोला जाता है जिंदगी में कि भाई साहब आपके पास जितना ही अनुभव है, चाहे थोड़ा सा हो, बहुत हो, कम हो, कोई मतलब नहीं है, आपकी असली पूंजी वही है जो आपका एक्सपीरियंस है, आपका अनुभव है। आप जब अपनी जिंदगी को जीते हैं और अभी आपका टाइम मान लीजिए बहुत बढ़िया चल रहा है, तो कोई गारंटी नहीं है कि कल टाइम अच्छा ही रहेगा, या अभी अगर टाइम खराब चल रहा है तो इसकी भी कोई गारंटी नहीं है कल टाइम बढ़िया नहीं आएगा। इसीलिए रामधारी सिंह दिनकर की एक कविता भी है कि वर्षों तक वन में घूम घूम, बाधा विघ्नों को चूम चूम, सह धूप धाम पानी पत्थर, पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखें आगे क्या होता है। तो अगर आज समय खराब है तो कल बहुत बेहतर हो सकता है, और आज अगर बेहतर है और थोड़ा नियत अगर खराब हो जाए, घमंड हो जाए, तो कल जाके वो बेकार भी हो सकता है। तो एक्सपीरियंस जो आपका है ना, जो आपका अपना है, जो आपने जिंदगी जी है, आपने जिस भी कंडीशन में फ-, अपने आप को सर्वाइव रखा है, जिंदा रखा है, जितना स्ट्रगल आपने किया है, वह आपकी असली पूंजी है। बैंक का पैसा भी दिवालिया घोषित हो सकता है, आपका मकान गिरवी रखा जा सकता है, लेकिन आपका अपना ज्ञान, अपनी बुद्धि, अपना अनुभव, ये आपसे कोई छीन नहीं सकता। वही सेंटेंस है, experience is the best teacher, यानी अनुभव से बड़ा शिक्षक कोई नहीं है। और ये अनुभव एक इमोशन है, एक फीलिंग है, नॉन लिविंग है, पर्सोनिफिकेशन का एग्जाम्पल है। You need a glass of water sir? हाँ बिल्कुल सर, बोलते हैं कि फेस पे बारह बज गए, बिल्कुल फेस पे बारह बज गए, वेरी गुड। चलो तो यहां कोई दिक्कत पर्सोनिफिकेशन में बताइए मेरे को फटाफट। पर्सोनिफिकेशन में कोई डाउट, समस्या, परेशानी? मुझे पढ़ाने में बहुत मजा आ रहा है ये figure of speech. आप बोलिए आपको कैसा लग रहा, बोलो। नो सर, बरसा बहुत दिन के बाद आप दिखाई दे रहे हैं, क्लास रेगुलर नहीं आते क्यों बंधु? पहले तो आते थे आप। देखो नंबर फोर में बहुत बच्चा इसका जो प्रोनाउंसिएशन है ना वो गलत करता है, हाइपरबोले बोलता है, हाइपरबोल बोलेगा। Right pronunciation is hyperbole, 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 बली बोलने का काम करेंगे, हाइपरबोली। क्लियर है मामला? अब देखो हाइपरबोली का मतलब क्या होता है, इसका मतलब जो होता है वो होता है magnify, M A G N I F Y. और मैग्नीफाई का मतलब क्या होता है, E X A double G E R A T, exaggerate. और एग्जैजरेट का मतलब होता है किसी भी चीज को बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत करना। कैसे? यस सर, बहुत ज्यादा बीमार थी। ओके, अब ठीक हो गए हो ना, भगवान करे आप ठीक रहे, गॉड ब्लेस you. Health का हमेशा ध्यान रखिए। आइए, तो हाइपरबोली का मतलब होता है मैग्नीफाई और एग्जैजरेट, यानी बढ़ा चढ़ा के बोलना। अब बढ़ा चढ़ा के कैसे बोलोगे? जैसे मैं यहाँ पे महिलाओं का एग्जाम्पल दूंगा, एक दिन मैं दिया भी था और शायद आकांक्षा रिएक्ट भी की थी, आज भी हो सकता है कर दें। आ, मैंने कहानी आपको सुनाया था, शायद आपको याद होगा, फिर से वही कहानी सुनाता हूँ कि तीन महिलाएं आपस में बात कर रही थी और बात कर रही थी कि मेरे जो हस्बैंड है ना बहुत कमाल के हैं, बहुत ही बहादुर हैं। तो उसमें से एक जो बोलती है वो बोलती है कि मेरे वाले जो है ना वो चलती बस में दौड़ के चढ़ लेते हैं, इतने बहादुर हैं। तो दूसरी बोलती है कि तुम्हारे वाले कुछ भी नहीं है, हमारे इतने बहादुर हैं कि ट्रेन बहुत रफ्तार में हो फिर भी चढ़ ले, चढ़ जाते हैं, तुम्हारे तो बस में चढ़ते हैं, हमारे तो ट्रेन में चढ़ते हैं, चलती ट्रेन में। तीसरी बोली ये तो कुछ भी नहीं है, हमारे महोदय जो हैं यानी हमारे जो पतिदेव हैं वह उड़ते प्लेन में हुए जंप करते हुए चढ़ जाते हैं। तो एक ने बोला चलती बस में, एक ने बोला चलती ट्रेन में, और एक क्या बोलती है उड़ते हुए प्लेन में। यानी तीनों के पति तीनों बहादुर। और तीनों जब एक दिन आपस में मिले और पूछे कि तुम्हारा पति कहाँ है, तो तीनों का एक ही जवाब था कि भाई प्लेन में चढ़ने की कोशिश किए थे, उसके बाद आज तक पता ही नहीं चला कि वो कहाँ गए। आइए, तिल का तार करना, बिल्कुल गप्पे हाँकना, बड़ी बड़ी बातें करना कि हमारे वाले उड़ते प्लेन में चढ़ जाते हैं, आए ऐसे कैसे हो सकता है, चलो आ जाओ, पता नहीं सुपरमैन है क्या है नहीं है। तो हाइपरबोली का मतलब it can be said be a form to exaggeration, यानी किसी भी चीज को बहुत ही बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत करना, है ना, वही वाली बात, उड़ते हुए चढ़ जाते हैं। चलो एग्जाम्पल क्या लिखा हुआ है, I am so hungry I could eat all the food here. मतलब मैं, my husband run faster than running train. Okay, I am so hungry I could eat all the food here. मैं इतना भूखा हूं कि जितना भी खाना है ना सारा का सारा खा सकता हूं। कई बार ऐसा ही बोला जाता है, मुझे इतनी जोर की भूख लगी है ना मैं हाथी भी खा सकता हूं, मुझे इतनी जोर की भूख लगी है मैं तुम्हें भी खा सकता हूं, खा लो फिर। तो वही यहां पर है, I am so hungry, इतना भूखा हूं, I could eat all the food, सारा का सारा खाना खा सकता हूं। ये बढ़ा चढ़ा के बोलना हो गया। या कई बार ऐसे बोलते हैं ना, लाखों काम है करने को, लाखों काम, भाई तुम्हारे पास दो चार काम होगा, लाखों काम कैसे हो सकता है, तुमने गिनती करके रखी है क्या, लाखों काम है। तो ये जो हम बोलते हैं ना लाखों काम है करने को, ये क्या है, हाइपरबोली, यानी बढ़ा चढ़ा के प्रस्तुत करना। अब आओ यहां पे, my brother said that he had million things to do. वही मेरा भाई बोलता है कि उसके पास मिलियंस काम है करने को। When he was actually sitting idly. Idly का मतलब होता है निकम्मा, ऐसे तो वो बैठा हुआ है, काम नहीं कर रहा, निठल्ला है, बेरोजगार है, और बोल रहा है लाखों काम है करने को, millions of work to do. Third में क्या बोला गया, she cried so much that her tears could fill the sea. <laughs> देखो देखो क्या लाइन है, शी क्राइड सो मच, वह बहुत रोई और इतना रोई, इतने आंसू निकले कि भाई उस आंसू से सागर का निर्माण हो सकता है। कई बार आप ऐसा सुनते हैं ना, खून की नदी बहा देंगे, तुम खून की नदी कैसे बहाओगे, बहुत मर्डर कर दोगे तब भी खून की नदी नहीं बहेगी, लेकिन ऐसा बोला जाता है ना कि खून की नदी बहा देंगे, तो ये क्या है अपने आप में हाइपरबोली है, और ये सब हम डेली लाइफ में बोलते हैं। वही बोला गया, she cried so much that her tears could fill the sea, है ना, कि उसके आंसू इतने निकले कि सागर बन गए, सागर, है ना। अब रहने दीजिए। मनीष सिंह, भाई मनीष ये किसका नाम है, बॉय का या गर्ल का, क्योंकि माय हस्बैंड आप लिखे जा रहे हैं, है ना। सर आपकी अपनी सिस्टर से लड़ाई होती है? बहुत, मेरी कजन है जिसकी शादी होने वाली है अभी, बहुत लड़ाई होती है, उसकी शादी भी होने वाली है, और मैंने बोला कि तुम्हारा दुल्हा जो होगा, यानी तुम्हारे जो हस्बैंड होंगे, बिल्कुल भगचोनहर होंगे, है ना। <laughs> तो चिढ़ गई थी। आइए यहाँ पे, rivers of blood flowed in the battle. अब रिवर्स ऑफ ब्लड का क्या मतलब, खून की नदी। अब खून की नदी कैसे बोलोगे, है ना, rivers of blood flowed in the battle. Pin drop silence, यानी साइलेंस इतना है, साइलेंस इतना ज्यादा है कि अगर एक पिन भी गिर जाए तो सुनाई देगा। बोलते ना कि मेरे क्लास में इतना माहौल शांत रहता है, वहां एक पिन भी गिरा दोगे तो उसकी आवाज हो जाएगी। जहां पे भीड़ है वहां साइलेंस कैसे रह सकता है, यानी आप बात को बढ़ा चढ़ा के बोल रहे हैं, और जहां पर बात को बढ़ा चढ़ा के बोला जाता है उसे हाइपरबोली कहते हैं। उसका काम है मैग्नीफाई करना, उसका काम है एग्जैजरेट करना। क्लियर है मामला, इसमें किसी को कोई डाउट? चलिए।
हाँ बिल्कुल चिढ़ाते हैं, हंसने मजाक करने वाले इंसान हैं हम, सीरियस ज़्यादा रहते नहीं हैं। बस आप लोगों को जब पढ़ा रहे होते हैं तो थोड़ा सा वहाँ पे डेकोरम मेंटेन करना होता है, क्योंकि अगर हंसी मजाक करूँगा तो फिर पढ़ाऊँगा क्या। आज तो <clears throat> figure of speech के माध्यम से थोड़ा बहुत हंस भी, हंस भी पा रहा हूँ, लेकिन आप देखें मैं जब भी क्लास लेता हूँ तो थोड़ा सा सीरियस नहीं बोलूँगा, सिंसियर होता हूँ, ताकि कंटेंट को डिलीवर ज़्यादा से ज़्यादा कर पाऊँ, नहीं तो फिर बातचीत बहुत ज़्यादा हो जाएगी, है ना। वैसे मैं अपने पर्सनल लाइफ में बहुत ही मौज मस्ती करने वाला इंसान हूँ, है ना। लास्ट वाला पिन ड्रॉप साइलेंट का मतलब होता है बंधु, इतना साइलेंस है कि कुछ भी होगा ना वो सुनाई देगा। जैसे टीचर लोग आपस में बोलते हैं ना कभी-कभी कि मेरे बैच में 500 हजार बच्चे होते हैं, लेकिन इतने डिसिप्लिन्ड हैं कि बीच में पिन भी गिर जाए सुनाई देगा। भाई साहब जहां 500 बच्चे हैं आपस में बात करेंगे थोड़ी बहुत तो आवाज होगी, और वहां पे पिन गिरने से कैसे सुनाई देगा आपको? तो वो क्या है, एकदम बात को आप बढ़ा, मतलब आप बोल रहे इतनी शांति है कि हर एक चीज सुनाई देता है, उतनी शांति वहां पे नहीं होगी, है ना। सर लास्ट समझा दिया। सर आज इंग्लिश का भी टेस्ट हुआ है क्या? नहीं, इंग्लिश का टेस्ट नहीं हुआ है, वो सैटरडे संडे से होगा, नेक्स्ट सैटरडे संडे से, है ना। लिटरेचर का बैच आने वाला है, मैं बता चुका हूँ इसी वीडियो में। अगर आप अभी आए हैं, आ, क्या नाम है आपका? प्रकृति निषाद, बहुत अच्छा नाम है भाई। तो लिटरेचर का बैच जो है अठारह अप्रैल से आ रहा है टू हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज में, जहां लिटरेचर को बिल्कुल थ्योरी और क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाया जाएगा। अभी ऐप पे आपका ओपन है, आप वहां से जाके बैच परचेज कर सकते हैं। Platform By Navin Kumar Singh का जो बैच है, जिस नाम से हमारा बैच है। It is based on women's thought. क्या लिखे हो? ओके सर, चलो आ जाओ यहाँ पे। टाइम हो गया क्या? टाइम का भी ध्यान रखना होता है। चार मिनट बचे हैं, चलो इसको डील कर लेते हैं। एपोस्ट्रॉफी, एपोस्ट्रॉफी चार तक पढ़ाया ना, ये रहने दो, एपोस्ट्रॉफी कल कर लेंगे, कल नहीं होगा, नेक्स्ट क्लास में। और देखिए ये जो figure of speech है ना, टोटल कितने हैं? थर्टी थ्री। मैं यहाँ पे थर्टी थ्री आपको पढ़ाऊंगा और इसमें दो चार दिन का समय लगेगा। क्यों? अगर मैं एक दिन के लिए आपको पढ़ा दूं यहाँ पे तुरंत कियाजमस पढ़ा दिया, एनाफोरा पढ़ा दिया, एल्यूजन पढ़ा दिया, ऐसे बस बोल के चला जाऊंगा तो पल्ले नहीं पड़ेगा। आप यहाँ पे इसलिए समझ पा रहे हैं क्योंकि मैं एक्स्ट्रा बहुत बोल रहा हूं, और जब बोलूंगा एग्जाम्पल्स आएंगे, आपके डेली लाइफ से रिलेटेड होगा, तब जाके बात समझ में आएगी, क्योंकि ये figure of speech है, लिटरेरी डिवाइस है, पोएटिक डिवाइस है, और ये आपके एग्जाम में भर भर के पूछा जाता है। कल छठ पूजा है सर। हाँ हाँ, यस सर, ज़्यादा घुलने मिलने में पढ़ाई कम होती रहती है। हाँ, इसीलिए मैं ज़्यादा एकदम सिंसियर होता हूँ पढ़ाते वक्त। आज तो figure of speech है, यहाँ पे बोलने का मौका मिल रहा है, वैसे सीधा क्वेश्चन को डील करता हूँ। चलिए, तो आज हम यहीं तक पढ़ाई करेंगे। क्लियर मामला? कितना कहाँ तक पढ़े हैं? चार तक ना। हाइपरबोली क्या क्या पढ़ लिया? हाइपरबोली पढ़ लिया, पर्सोनिफिकेशन, मेटाफर और सिमिली। और टोटल यहाँ पे थर्टी थ्री है हमारे, हम इसे कंप्लीट कर लेंगे, आराम से करेंगे। आपको जो इन्फॉर्मेशन मिला है लिटरेचर वाले बैच का, जो फोर्टी क्वेश्चन हम प्रैक्टिस करेंगे ट्यूसडे से मॉर्निंग में नौ से दस में, उस सेशन में आप जरूर ज्वाइन करेंगे। और ये जो रात का सेशन है दस से ग्यारह, इसे आप ज्वाइन करोगे। कल है संडे, और संडे को हम एक मोटिवेशन डोज लेते हैं फिलॉसफी पैसेज के माध्यम से, यानी एक पैसेज होता है, एक कॉम्प्रिहेंशन होता है जिसे आप रीड करते हैं, तो कैसे किसी कॉम्प्रिहेंशन वाले पैसेज को रीड करना है ये आपके समझ में आता है, और वो फिलॉसफी पे बेस्ड होता है। फिलॉसफी क्या होता है? Philo means love, sophy means wisdom, है ना, यानी love for, respect for wisdom, जहां ज्ञान की पूजा की जाए, ज्ञान का सम्मान किया जाए, उसे हम फिलॉसफी बोलते हैं। और हिंदी में दर्शन शास्त्र बोला जाता है। दर्शन का मतलब क्या? दिखाई देना। जब सत्य के दर्शन हो जाए, सही का दर्शन हो जाए, गलत का दर्शन हो जाए, आप चीजों को समझने लगे ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, यानी वाकई किसी ऐसे चीज से आपका दर्शन हो जो आपके लाइफ के लिए बहुत ही फ्रूटफुल है, बहुत ही यूजफुल है, उसी को बोला जाता है दर्शन शास्त्र, फिलॉसफी। तो आपका जो कल का पैसेज होता है संडे को, वो फिलॉसफी पे बेस्ड होगा, आपके माइंड को ओपन करेगा, सोचने की शक्ति देगा, मोटिवेशन मिलेगा, आपको किस टाइप का इंसान होना चाहिए, कैसा बनना चाहिए। पढ़ाई लिखाई के अलावा, पढ़ाई लिखाई कर लोगे सफल हो ही जाओगे, लेकिन एक इंसान के तौर पे इंसान बनना ये बहुत जरूरी होता है। और हम में से बहुत से लोग बहुत कुछ बन जाते हैं, लेकिन मरते तक, मरने मरने तक इंसान नहीं बन पाते। तो कल का जो डोज होता है ना एवरी संडे, वो फिलॉसफी पे बेस्ड होगा। शेड्यूल बहुत ही हेक्टिक है, टाइम मिल नहीं रहा, लेकिन कोशिश होगी कल का वो क्लास एक घंटे का ले लिया जाए, और वो क्लास या तो 9 से 10 में आपको मिलेगा या फिर आपके ही टाइम में 10 से 11 में वो यूट्यूब पे, यूट्यूब पे शेड्यूल फिक्स होगा, आप देख लेंगे कब उसकी टाइमिंग है। तो कल आपका ये, ये प्रैक्टिस वाला सेक्शन बिल्कुल नहीं होता है, है ना, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। Sunday motivation dose part two, philosophy based comprehension. Offline test में एनरोल कैसे कर सकते हैं? कर पाऊंगी सर? वो ऑफलाइन ऑनलाइन भी है और ऑफलाइन भी। फोर्टी क्वेश्चंस बैच कब परचेज कर सकते हैं? आ, इसके बारे में मैं मुझे तो इन्फॉर्मेशन नहीं है मनीष, मैं कल बता दूंगा आपको, है ना। कल वो फोर्टी क्वेश्चंस वाला बता दूंगा। आज मैंने वो लिटरेचर वाला बताया है, वो आप देख लिए हैं। और पल्लवी का क्या कहना है सर, नौ बजे वाला टेस्ट परचेज कर लूं तो बाद में दे सकती हूँ किसी भी टाइम? ये सारा इन्फॉर्मेशन वो फोर्टी क्वेश्चंस वाला जो है ये मैं कल आप सभी को बताऊंगा। आप नहीं नहीं मैं अभी काम करना है मेरे को, है ना। चलो वो तो मैं बोलते बोलते शेयर कर दिया कि क्योंकि अठारह अप्रैल लिखा हुआ था, याद आ गई शादी है। चलो हाँ, ट्यूसडे से है, क्या टाइमिंग रहेगा, कैसे क्या करना है, उसका मूड क्या है, सब आपको कल मैं बता दूंगा, ठीक है। चलिए अगली मुलाकात कल रात में करते हैं मोटिवेशन डोज के साथ, और आप लोग जरूर उस सेशन से जुड़िए। ऐसा नहीं है कि वो आपके एग्जाम से रिलेटेड है या नहीं है, वो आपके माइंड को ओपन जरूर करता है और इसको ओपन करना बहुत जरूरी है एक इंसान के तौर पे, ठीक है। चलो good night, bye bye, take care. Regular आइए, रेगुलर पढ़िए। मैं गुड नाइट बोल के फिर से बोलने लगता हूँ, है ना। हमेशा सीखने की कोशिश कीजिए, सफल बनने का प्रयास करो और अपनी सफलता का उपहार अपने माता पिता को जरूर भेंट करो। लगातार काम कीजिए, एग्जाम सिर पे है ना, बहुत कम सोना है, बहुत कम खाना है, बहुत ज्यादा काम करना है, ठीक है ना। चलो good night, bye bye, take care.